Sharad Malhotra की वाइफ Ripci Bhatia Malhotra ने लगाई Fake SharBhi fans के भेष में बैठे ट्रोलर्स को फटकार। क्या है पूरा मामला, आइए जानते हैं। Hi guys, welcome back to the channel. यारो, Sharad Malhotra हाल ही में naagin 5 में नजर आए थे Surbhi Chandna के अपोजिट। वीर और बानी के रोल में शरद और सुरभि को fans ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया और इनकी जोड़ी हैशटैग vani या फिर हैशटैग Sharbhi को बहुत ज़्यादा प्यार दिया और आज तक इन दोनों को साथ में काम करते हुए दोबारा देखना चाहते हैं fans. इससे रिलेटेड पोस्ट भी रेगुलरली पोस्ट करते रहते हैं फ़ैन पेजेस। और आप ये video देख रहे हैं तो I hope आप भी vani के बहुत बड़े फ़ैन होंगे। तो हाल ही में कुछ ऐसा हुआ कि Sharad Malhotra की वाइफ Ripci Bhatia Malhotra को vani के कुछ fans ने, Fake fans कह सकते हैं क्योंकि इन्होंने जिस तरीके की भाषा का इस्तेमाल किया उनके लिए, वो कोई रियल फ़ैन तो शरद का करेगा ही नहीं। उन्होंने रेगुलरली वो Ripci Bhatia को शरद और सुरभि के वीर और बानी यानी कि हैशटैग vani मोमेंट्स के फ़ोटोज़ एंड videos भेज रहे हैं एडिट करके, और प्यारे प्यारे जो भी मोमेंट्स थे naagin 5 के दौरान हमने देखे उन सबको वो फ़ोटोज़ रेगुलरली भेज रहे हैं। साथ ही साथ वो गलत मैसेजेस भी लिख रहे हैं। क्या मैसेजेस हैं आपको video में आगे बताऊंगा। तो इनसे तंग आकर Ripci Bhatia Malhotra ने कुछ अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया, जिसके बाद एक और स्क्रीनशॉट उन्हें सेंड किया गया जो कि Sharbhi के वही Fake fans ग्रुप में डिस्कस कर रहे हैं कि Ripci Bhatia ने मुझे ब्लॉक कर दिया है, वो इनसिक्योर हो रही है, वीर और बानी को क्लोज देखकर उन फोटोज़ में वो इनसिक्योरिटी से जल रही है, इसलिए हमें ब्लॉक कर रही है। तो दूसरी कह रही है कि हाँ, हम तो वो ज़्यादा फोटोज़ भेजेंगे ताकि वो और जल भुन के इनसिक्योर हो जाए। यानी ऐसी फालतू की सेंसलेस बातें, इनसिक्योरिटी वगैरह जो मैसेजेस जा रहे थे, इस वजह से रिप्सी ने उन्हें ब्लॉक किया। तो जिस ग्रुप में ये इनसिक्योरिटी वाली फालतू की बातें हो रही हैं, इसका स्क्रीनशॉट किसी फ़ैन ने Ripci Bhatia Malhotra को भेजा, जिसके बाद उन्होंने उस वाहियात स्क्रीनशॉट को उन्होंने अपने इंस्टा पर पोस्ट किया, साथ ही साथ उनके लिए एक फटकार भी लगाई। उन्होंने कैप्शन में लिखा है कि जहां उन्होंने उन Fake fans के द्वारा यूज़ की हुई भाषा का माइंडसेट जो भी है उनका, जो भी नेगेटिविटी इतनी वो सोचते हैं, उसके ऊपर फटकार लगाई। बताया कि जिस इनसिक्योरिटी की वो बात कर रहे हैं वो इनसिक्योरिटी तो कहीं एग्जिस्ट ही नहीं करती है, और कहा कि जब वो लोग Sharbhi मोमेंट्स फाइंड कर रहे हैं, फोटोज़ फाइंड कर रहे हैं सेंड करने के लिए, रिप्सी को जलाने के लिए, तब रिप्सी अपनी लाइफ में ब्यूटीफुल मेमोरीज क्रिएट करने में लगी हुई है Sharad Malhotra के साथ। उन्होंने लिखा, the language, the mindset, so much of negativity. It's amazing to see how passionate you guys are about things that don't even exist. They are only burning you, nobody else. Fortunately and unfortunately, we are very different people. I don't believe in hatred. I don't have this kind of time to spend on someone. When you are finding Sharbhi moments to burn Ripci Bhatia Malhotra, she is busy creating moments in her life. This is the difference. The couple you think is insecure is for real. You only get to see our life through what we post, which is the tiniest fraction of us. If you were to actually spend some time with us, you will realize a whole lot of things.
One of those things would be love for sure. Cause there is actually no room for insecurity or hatred where we are love. When I read these things, my only thought is what would be your last thought. When this beautiful life comes to an end, we often ask ourselves what did we do? इस तरीके से बहुत लंबी चौड़ी फटकार लगाई फालतू और Fake fans पर ripci Bhatia Malhotra ने। तो आपको क्या लगता है, क्या एक जोड़ी का फ़ैन होकर इस तरीके की बदतमीज़ी सेंड करना, इनसिक्योरिटी वगैरह इस तरीके की सोच भी लाना सही है या गलत? और क्या आपको भी लगता है कि ripci Bhatia Malhotra ने बिल्कुल सही किया, एक बार तो ऐसा डोज बनता है? क्या है आपके रिएक्शन, comment में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ बाकी के अपडेट्स के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगा और अपडेट्स के साथ। Bye, take care.